Hello everyone, welcome back to our channel Literary Nerds आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपको अपना एक्जाम का रिजल्ट कैसे चेक करना है तो काफी सारे लिंक्स अक्टिव हुए थे इगनू की ओफिशल वेबसाइट पर कभी कोई लिंक काम करता है कभी कोई वर्क नहीं करता है तो अभी जिस पे सबसे जल्दी अपडेट हो रहा है जो भी रिजल्ट आ रहा है क्योंकि एक ही साथ इगनू रिजल्ट अपडेट नहीं कर रहा है subject by subject हो रहे है and date कोई particular नहीं है कि कौन से दिन पे कौन सा code का आपका status अपडेट हो जाएगा तो ऐसा कुछ भी नहीं है तो जो भी लिंक एगनू की तरफ से दिया गया है वो मैं description में paste कर दूँगी आप वो देख सकते हो उस लिंक को click करके आपको जादा काम नहीं करना है सबसे easy to go process है difficult कुछ भी नहीं है तो सबसे जादा easy यही था इसलिए मैं आपके साथ share कर रहे हूँ क्योंकि काफी students के doubt आ रहे थे कि हम अपना result कैसे check करें जो भी previous session में अपना exam दे चुके है तो देख सकते हो आप अपना result हो सकता है आपके सारे subject के ना आये हो result अभी तक अगर आपने 6 subject या 8 subject के paper दियर से तो हो सकता है उसमसे सर्फ 5 ही आये हो चार आये हो या हो सकता है आठ के आठ आ चुके हो पर ज़रूरी नहीं है कि सारे students के सारे result आ चुके हो तो जैसे कि आप अपनी screen पर देख रहे होगे जैसी आप वो link पर click करोगे description में mention होगा link आपके सामने एक window open हो जाएगी जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ अपना enrollment number ढालना है और submit पर click करना है जैसे आप समिट पर click करोगे तो आपके सामने एक screen open हो जाएगी जहां पर एक तो आपके पर सबसे main information होगी कि कब वो status update हुआ था last तो status as on November 17, 16, 15 तो मतलब यहां पर जो आप screenshot देख रहे हो इसके अंदर status as on November 17, 2022 given है यानि 17 November के बाद अभी status कोई update नहीं हुआ है यह last status जो update हुआ था वो 17 को update हुआ था इसके बाद अभी तक नहीं हुआ है तो आपका enrollment number mentioned होगा नीचे program mentioned होगा और बाकि सारी जो basic details होगी वो mentioned होगी तो आप यहां पर देखोगे कि course codes given होंगे जिनके results आ चुके होंगे सिर्फ यहां पर वही दिखेगा maximum marks होंगे कि कितने marks का paper था और उसके बाद आपका marks और gates जिप्ते भी आपके आये हैं वो given होगा date of updates on website तो जैसे मैंने आपको बताया कि सारे codes के एक साथ update नहीं करेगा अगर आप सोच रहोगी एकी class में सारे सोचो MEC07 के बच्चे बैठे थे अगर 30 बच्चे बैठे थे एकी class में तो जरूरी नहीं है उन्तीस का भी side by side update हो गया हो तो यह आप चेक कर सकते हो easily इस link के थूँ यह link आप सेव कर सकते हो अपने पास या फिर वीडियो के description link में से देख सकते हो इसके अंदर आपको बस easily enrollment number डालना है और बार बार चेक करते रहना है अपना result जैसे 17 November को update हो आता तो हो सकता है कि आज update हो जाए या कल हो जाए जैसे भी update होता रहेगा आपको चेक करते रहने जब तक आपके पूरे subject के marks नहीं आ जाते हैं तो यह easy process है सबसे जादा and यह सबसे जादा authentic भी है और सबसे पहले इसी link पर update होता है अगर आपके पास कोई और link saved है तो उसके अंदर धीरे धीरे update होगा तो इसको update कर लीजे अपने पास and इस link के थूँ ही चेक कीजे अपना जो भी आपके examination का status है and yes अगर आपने अभी तक assignments नहीं बनवाए है तो date आने वाली है 30, 30 November last date है तो आप जल्दी से जल्दी assignments बनवा लिजे, examinations, date sheet आ चुकी है tentative भी तो आप उसमें देख सकते हो, date sheet भी बिल्कुल examination pass है तो अगर आपको guest papers purchase करने है तो आप screen पर दो numbers flash हो रहे होंगे, उन पर whatsapp क पर सकते हो, assignments के लिए, guest papers के लिए, guest papers में सारे important questions covered होते हैं, जो भी जुनके पास भी time नहीं है, पढ़ने का भी, and last moment तयारी कर रहे हैं, तो guest papers उनके लिए best है क्योंकि उसमें से काफी questions repeated आते हैं, and ये काफी students का ही review है, कि उसमें से बहुत सारे, जो questions थे, वो repeat होके examination में आय the very best